सभी अध्यापक साथियों को नमस्ते। दोस्तों, माफ़ी चाहूँगा, बहुत सारे अध्यापक साथियों के फ़ोन मैसेज आए, मैं ना रिप्लाई कर पाया और ना फ़ोन कॉल पिक कर पाया बहुत से साथियों के। इसलिए अपने वीडियो के माध्यम से अपने कुछ विचार प्रकट करने जा रहा हूँ, आप लोग तक, आप लोगों तक पहुँचाने जा रहा हूँ। <clears throat> आज हमारे राज्य कार्यकारिणी के अध्यक्ष सुनील जी और सचिव वेद प्रकाश जी और उनके साथ कुछ साथी शिमला में एजुकेशन मिनिस्टर आदरणीय रोहित जी से मिले और उनसे रिक्वेस्ट की कि सर आप जल्द ही कैबिनेट सब कमेटी की बैठक करें और विभाग को हमारे नियमितीकरण हेतु निर्देश दें। तो आदरणीय रोहित जी ने कहा कि हम वचनबद्ध भी हैं और प्रतिबद्ध भी हैं, आपका कार्य करेंगे और आने वाले जो सेशन में जो है उस दौरान जो आपका, आपके संदर्भ में बैठक करेंगे। हमारी राज्य कार्यकारिणी की तरफ से हमने एक प्रेजेंटेशन बनाई है जिसमें बहुत सारी नोटिफिकेशंस है। हिमाचल प्रदेश के जो कोर्ट डिसीज़न है और कुछ बाहर के डिसीज़न भी है। वो प्रेजेंटेशन काफ़ी अच्छी बनी है और शिक्षा मंत्री जी के सामने पेश की। इसे देखकर शिक्षा मंत्री जी ने कहा ये सही है और मैं इसमें और भी ऐड करूँगा, मैं विभाग को निर्देश दूँगा कि वो इसे जो है मजबूत बनाए। तो ये थी आज की बात। इसके बाद अनिरुद्ध जी से भी मिले। अनिरुद्ध जी ने भी कहा कि रोहित जी जैसे ही बैठक कॉल करेंगे मैं हंड्रेड परसेंट आप लोगों के समर्थन में जो है बात रखूँगा। रोहित जी ने एक और भी बात कही कि अब आपको आंदोलन करने की ज़रूरत नहीं है, कृपया आप आंदोलन ना करें, मैं आपके साथ हूँ और आदरणीय मुख्यमंत्री जी के भी निर्देश हैं कि आप बैठक करके जो है इस मसले को हल करें। तो ये थी बात आज की और कल आदरणीय विक्रमादित्य सिंह जी से भी मुलाकात होगी। इस दौरान दोस्तों बहुत सारे लोगों के अलग अलग सवाल हैं। हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, हमारे भाई अगर कोई चिंतित है, अगर उनके मन में कोई सवाल है, शंका है, वो प्लीज़ करें। तो कुछ जो सवाल मेरे ध्यान में आए उस पर बात करना चाहूँगा। एक बिल्कुल ज्वलंत एक सवाल आ रहा था, हमारे कुछ साथी कह रहे थे कि हम लोगों को सम्मेलन करना है। सम्मेलन करना है, सम्मेलन करने होते हैं और करने पड़ते भी हैं यूनियन को। अभी जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर और जो चेयरमैन है कैबिनेट सब कमेटी के, ये लिखित ऑर्डर हुए हैं, सीएमओ से हुए हैं, निर्देश हुए हैं और इसे कैबिनेट में बनाया गया है, जिसे कैबिनेट सब कमेटी का नाम है। और सिर्फ व सिर्फ हमारे लिए बनाया है और इसमें इकतीस दिसंबर की डेट भी लिखी है। ऐसे में हम लोग भी प्रयासरत हैं इस बैठक को जल्द ही करवाएं, सरकार पर दबाव डालें। सरकार ने ये बैठक, ये कैबिनेट सब कमेटी जो बनाई है, ये हमारे लिए बनाई है। हम इसको एक्टिवेट करके आ चुके हैं और अभी भी हम प्रयासरत हैं कि हमने कब किस तरह से जो है इस बैठक को करवाना है, सरकार से मिलकर इस पर चर्चा करनी है, बात करनी है। तो हमारा जो अभी का जिस पर हमारा एजेंडा है और फोकस है और जो हम विचार रखते हैं, प्रस्ताव रखते हैं, पहले ये बैठक होगी और उसके बाद इस बैठक के डिसीजन और इस पर अमली जामा पहनाया जाएगा। उसके बाद जो है हम सम्मेलन करेंगे। ये सम्मेलन का सही समय नहीं है। सम्मेलन का सही समय इसलिए नहीं क्योंकि हमारे पास एक डेट है, वो सिर्फ हमारे पास नहीं है, ना सरकार के पास। हिमाचल प्रदेश के सभी लोगों को, मीडिया को ये एक मतलब कि बाहर निकल गई है चीज़ की इकतीस दिसंबर की डेडलाइन है। इकतीस दिसंबर तक जो है रिपोर्ट सौंपने को कहा गया है। ऐसे में ये बहुत जिम्मेवाराना चीज़ है, ये लिखी हुई चीज़ है। ऐसे में अभी सम्मेलन के बारे में अभी निर्णय करना, कुछ दिनों के अंदर निर्णय करना, मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ। तो दूसरी बात, हम सम्मेलन करेंगे। हम जिस एजेंडे पर, जिस दिशा में चले हैं, उसको पहले हासिल करें। हम बिल्कुल सोच समझ के चले हैं और एक हर कदम सोच समझ के उठा रहे हैं। आज बोलने में थोड़ा कंफर्टेबल नहीं हूँ। एक और सवाल आ रहा था कि आप लेट क्यों हुए? तीन अक्टूबर को आपने स्ट्राइक की, सड़कों पे रहे और उसके बाद आप अभी मिल रहे हैं। हमारा बहुत सारे लोगों ने हो सकता है इसे हल्के हल्के में लिया। हमने ये जो तीन तारीख को किया, ये कैसे किया वो हम जानते हैं और क्यों किया, ये ये उस दिन नहीं किया, ये बहुत सोच समझ के एक डेमो था जो हमने करना था और हमने ये लंबा भी ले जाना था। परंतु प्रदेश के जो मुखिया हैं वो हमें खुद बुलाते हैं, वो हमें हमारे पास आते हैं, हम जिद में अड़े रहे।